हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे UKPSC lower PCS prelims exam के सॉल्यूशन के बारे में। तो दोस्तों आज 12 दिसंबर 2021 को यूकेपीएससी के द्वारा Lower Pcs का प्रीलिम्स एग्जाम पेपर कराया गया, जिसमें आपके डेढ़ सौ क्वेश्चन आए थे दोस्तों। डेढ़ सौ में से पचास क्वेश्चन मैथ्स रीजनिंग के थे, यानी कि तर्कशक्ति से संबंधित थे। बाकी हंड्रेड क्वेश्चन आपके जीएस जीके वाले पोर्शन से थे। तो आज के इस सॉल्यूशन में दोस्तों हम हंड्रेड क्वेश्चन के उत्तरों के बारे में बात करेंगे। ये आपकी एक प्रोविजनल आंसर की है। तो पेपर के अकॉर्डिंगली मुझे जिन जिन प्रश्नों का आंसर जो लगा दोस्तों वो मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आपको इसमें से कोई भी प्रश्न गलत लगता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं उसे बाद में संशोधन भी कर दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों वीडियो को। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करें। और दोस्तों इसकी ऑफिशियल आंसर की अभी तक नहीं आई हुई है, लेकिन 10 से 15 दिनों बाद इसकी ऑफिशियल आंसर की आ जाएगी। लेकिन अभी तक जो मैं आपको ये हंड्रेड क्वेश्चन कराने वाला हूँ ना, इसमें से आप ये मान के चलिए कि नाइन्टी क्वेश्चन के आंसर मैं आप लोगों को बिल्कुल सही सही बताऊंगा। बाकी दस क्वेश्चन थोड़ा सा डाउट वाले हैं, वो आप देख लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है दोस्तों कि सगंध पादप केंद्र सी ए पी उत्तराखंड में किस स्थान पर स्थित है? तो उत्तराखंड में सगंध पादप केंद्र कहाँ है दोस्तों? सेलाकुई देहरादून में स्थित है। दूसरा प्रश्न है 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड के किस जनपद में महिला साक्षरता न्यूनतम थी? तो उत्तरकाशी की महिला साक्षरता न्यूनतम थी। तीसरा प्रश्न है दोस्तों, ये थोड़ा सा अच्छा प्रश्न है कि हिमालय के लिए उत्तराखंड आजीविका सुधार प्रोजेक्ट ULIPH प्रतिबंधित किया जाता है किसके द्वारा? उत्तराखंड ग्राम विकास समिति द्वारा, जिला ग्रामीण विकास अधिकरण द्वारा, पर्वतीय विकास जन समिति द्वारा, या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका आंसर ऑप्शन ए या बी में से एक होना चाहिए, मैं यहाँ पे कंफर्म नहीं हूँ, ठीक है। अगला चौथा प्रश्न बात करते हैं, आपको सूचियों को सुमिलित करना है। तो अधिकतम क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है दोस्तों? चमोली ऑप्शन में नहीं है तो उत्तरकाशी हो जाएगा। न्यूनतम क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है दोस्तों? चंपावत हो जाएगा। अधिकतम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है दोस्तों? हरिद्वार हो जाएगा। और अधिकतम साक्षरता वाला जन-, जनपद कौन सा है दोस्तों? देहरादून हो जाएगा। तो चार तीन दो एक, सॉरी तीन चार दो एक, तो ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, तीन चार दो एक। अगला पांचवा प्रश्न है दोस्तों, निम्न में से कौन सी मद उत्तराखंड राज्य सकल घरेलू उत्पाद के आंकलन में दो हज़ार उन्नीस बीस के दौर में प्राथमिक क्षेत्र में सम्मिलित नहीं था? वैसे दोस्तों देखा जाए तो पशुपालन, वानिकी और लट्ठा बनाना तथा खनन और उत्खनन, ये तीनों ही प्राथमिक क्षेत्रों में आते हैं। तो इसके अनुसार दोस्तों इसका आंसर हो सकता है इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आप उत्तराखंड राज्य सकल घरेलू उत्पाद के आंकलन में पूछा गया है तो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग ये क्वेश्चन है, लेकिन मेरे अकॉर्डिंगली ऑप्शन नंबर डी होना चाहिए, बाकी डाउटफुल क्वेश्चन है थोड़ा सा, तो ठीक है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड सरकार द्वारा किस तिथि से किसान प्रोत्साहन पेंशन योजना आरंभ की गई थी? तो 15 अगस्त 2014 से उत्तराखंड सरकार द्वारा किसान प्रोत्साहन पेंशन योजना प्रारंभ की गई थी। अगला प्रश्न है दोस्तों सातवां, स्टॉकहोम में प्रथम बार पर्यावरण पर संगोष्ठी किस वर्ष प्रस्तावित की गई थी? तो उन्नीस सौ बहत्तर में स्टॉकहोम सम्मेलन हुआ था सबसे पहले, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, ये भी थोड़ा सा अच्छा प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य में वनों के अंतर्गत कितना क्षेत्रफल? वैसे दोस्तों अगर देखा जाए वनाच्छादन या वनाच्छादित के आधार पर तो पच्चीस हजार कुछ क्षेत्रफल आता है, ठीक है। या फिर अगर हम आरक्षण के अकॉर्डिंग, आरक्षित क्षेत्र के अकॉर्डिंग देखें तो अड़तीस हजार आता है, लेकिन ऑप्शंस के अकॉर्डिंगली आई थिंक इसका आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए होगा, चौंतीस हजार छह सौ इक्यावन किलोमीटर स्क्वायर, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए।
अगला प्रश्न है नवा, झिरौली, बागेश्वर व चंडाक पिथौरागढ़ में कौन सा खनिज मुख्य रूप से पाया जाता है? तो मैग्नेसाइट पाया जाता है झिरौली और चंडाक में। अगला प्रश्न है दोस्तों कि प्रथम ट्रांसजेनिक जंतु कौन था? डॉली दोस्तों प्रथम ट्रांसजेनिक जंतु था कौन? डॉली, ठीक है, भेड़ की एक प्रजाति थी शायद ये। अगला प्रश्न है निम्न में से कौन एक वाष्पशील कार्बनिक यौगिक नहीं है? एसिटल्डिहाइड, फॉर्मेल्डिहाइड, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल या डाइक्लोरोमीथेन, ठीक है। तो एच सी एल दोस्तों ये एक वाष्पशील कार्बनिक यौगिक नहीं है, ठीक है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल ये क्या है? एक कार्बनिक यौगिक है। अगला प्रश्न है निम्न में से कौन एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? यूनिक्स, लिनक्स, जावा या विंडोज 11। तो जावा दोस्तों आपके एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, ये क्या है? एक लैंग्वेज है, ठीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि डायोड का उपयोग किया जाता है विद्युत संकेत के परिवर्धन के लिए, प्रत्यावर्ती धारा को एक दिश धारा में बदलने के लिए, विद्युत संकेत उत्पन्न करने के लिए, गामा किरणों को उत्पन्न करने के लिए। वैसे दोस्तों डायोड का उत्पादन देखिए एम्पलीफिकेशन के लिए भी किया जाता है और एसी को डीसी में बदलने के लिए भी किया जाता है, लेकिन बुक्स के अकॉर्डिंगली देखा जाए जो इंटर लेवल पे अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर बी आपका इसका सही आंसर हो सकता है, ठीक है। लेकिन ए और बी दोनों ही सही है क्योंकि डायोड का प्रयोग करके हम एम्पलीफिकेशन भी कर सकते हैं और एसी को डीसी में भी परिवर्तित कर सकते हैं। अगला प्रश्न है निम्न में से कौन सल्फर डाइऑक्साइड प्रदूषक का सर्वोत्तम सूचक है? तो शैवाक या फिर लाइकेन, ठीक है। अगला प्रश्न दोस्तों कि यूरिक अम्ल नामक नत्रजनीय अपशिष्ट उत्सर्जित किया जाता है मानव द्वारा, पक्षियों द्वारा, छिपकलियों द्वारा या पक्षी और छिपकली दोनों द्वारा, ठीक है। तो मेरे ख्याल से दोस्तों ऑप्शन नंबर डी होना चाहिए। देखिए पक्षियों द्वारा तो किया ही जाता है पक्का, ठीक है, अपशिष्ट यूरिक अम्ल के रूप में, शायद छिपकली द्वारा भी किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर डी आपका हो सकता है या फिर बी हो सकता है, ठीक है, इन दोनों में से एक होगा। अगला प्रश्न है प्रसिद्ध समाचार पत्र इंडियन ओपिनियन किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था? तो मोहनदास करमचंद गांधी, गांधी जी के द्वारा इंडियन ओपिनियन समाचार पत्र प्रारंभ किया गया था। अगला प्रश्न है शिक्षा की वर्धा योजना किसने प्रस्तावित की थी? तो शिक्षा की वर्धा योजना को दोस्तों महात्मा गांधी जी के द्वारा प्रस्तावित किया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों कि एक अनावर्त बीजी की पत्ती में 16 गुणसूत्र हैं तो इसके भ्रूणपोष में कितने गुणसूत्र होंगे? इसका भी मैं आंसर श्योर नहीं हूं दोस्तों, लेकिन मेरे अकॉर्डिंगली ऑप्शन नंबर बी होना चाहिए कि सोलह दूनी बत्तीस, बत्तीस होते हैं ठीक है। अगला प्रश्न है फिरोमोन्स क्या है, किसका उदाहरण है? तो फिरोमोन्स दोस्तों आपका बाह्य हार्मोन्स का उदाहरण होता है, क्या? फिरोमोन्स। अगला प्रश्न है आइसोटोनिक घोलों में समान होते हैं, उनके परासरण दाब दोस्तों समान होते हैं आइसोटोनिक घोलों में। अगला प्रश्न है आकाश का रंग नीला दिखाई देता है क्यों? आसमान नीला दिखाई पड़ता है किसके कारण? तो प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण हमें आसमान नीला दिखाई देता है क्योंकि नीले रंग का प्रकीर्णन होता है, ठीक है। अगला प्रश्न है सन 2020 में हिंदी कविता के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार के प्राप्तकर्ता कौन है? तो अनामिका को सन 2020 में हिंदी कविता के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अगला प्रश्न है वर्तमान में दिल्ली का उपराज्यपाल कौन है? तो अनिल बैजल जी वर्तमान में दिल्ली के उपराज्यपाल हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों चौबीसवां, सन 2020-21 के लिए फिक्की का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया था? तो सन 2020-21 के लिए फिक्की का नया अध्यक्ष दोस्तों उदय शंकर जी को नियुक्त किया गया। किसे? उदय शंकर जी को। अगला प्रश्न है निम्न में से कौन खिलाड़ी ने टोक्यो पैरा ओलंपिक्स में एथलेटिक्स में स्वर्ण पदक जीता था? तो एथलेटिक्स में स्वर्ण पदक जीता दोस्तों किसने? सुमित अंतिल ने, ठीक है, भाला फेंक में उन्होंने जीता था, सुमित अंतिल, ठीक है, सुमित अंतिल। अगला प्रश्न है 108वें भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन 2022 में कहाँ होगा? तो पुणे में हुआ, पुणे में होगा, ठीक है, कहाँ पे? पुणे में, ठीक है। नोबेल शांति पुरस्कार 2021 के विजेता किस देश से संबंधित है? तो फिलीपींस और रूस से संबंधित है नोबेल पुरस्कार विजेता 2021 के, फिलीपींस और रूस से। अगला प्रश्न है दोस्तों कि भारतीय सॉरी अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाने के लिए आयोजित एक दिन के लिए उच्चायुक्त प्रतियोगिता की पांचवी विजेता कौन है? तो अदिति माहेश्वरी। अदिति माहेश्वरी एक दिन के लिए उच्चायुक्त प्रतियोगिता की पांचवी विजेता है कौन? अदिति माहेश्वरी, इसका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत में विद्युत तार का जनक किसे माना जाता है? तो लॉर्ड डलहौजी को भारत में विद्युत तार का जनक माना जाता है, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, ए ओ ह्यूम की वह जीवनी लेखक कौन था जो बाद में I N C यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस का अध्यक्ष भी बना था? तो ये थे कौन थे? विलियम बेडरबर्न। कौन? विलियम बेडरबर्न ने ए ओ ह्यूम की जीवनी लिखी थी। तीन कठिया अनुबंध किसके आंदोलन से संबंधित था? तो चंपारण सत्याग्रह से संबंधित था तीन कठिया अनुबंध। सोलहवें प्रवासी भारतीय दिवस की थीम क्या थी दोस्तों? तो सोलहवें प्रवासी भारतीय दिवस की थीम थी आत्मनिर्भर भारत में योगदान। क्या थी? आत्मनिर्भर भारत में योगदान। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन एक नियामक संस्था है दोस्तों? रेगुलेटरी कमीशन है, तो SEBI, securities exchange board of India, इसमें से हमारी क्या थी? एक नियामक संस्था है क्या? सेबी। अगला प्रश्न है, संविधान का कौन सा अनुच्छेद जिला नियोजन समिति का प्रावधान करता है? तो अनुच्छेद दो सौ इकतालीस जेड डी दोस्तों जिला नियोजन समिति का प्रावधान करता है। अगला प्रश्न दोस्तों, एक सौ चौबीसवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम किससे संबंधित था? तो एक सौ चौबीसवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम दोस्तों आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण से संबंधित था। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, संवैधानिक संशोधन द्वारा बारहवीं अनुसूची को भारतीय संविधान में सम्मिलित किया गया था। तो चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन के द्वारा दोस्तों बारहवीं अनुसूची को भारतीय संविधान में शामिल किया गया था। अगला प्रश्न है, भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कैग अपनी वार्षिक प्रतिवेदन की रिपोर्ट किसे प्रस्तुत करता है? तो भारत के राष्ट्रपति को। किसे? भारत के राष्ट्रपति को। अगला प्रश्न है दोस्तों अड़तीसवां, जीएसटी परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? तो केंद्रीय वित्त मंत्री जीएसटी परिषद के अध्यक्ष होते हैं। अगला प्रश्न है उनतालीसवां, नीति आयोग के सतत विकास लक्ष्य सूचकांक 2021 में किस भारतीय राज्य को सर्वोच्च स्थान मिला है? तो केरल को दोस्तों यहाँ पे क्या मिला है? सर्वोच्च स्थान मिला है। किसे? केरल को। अगला प्रश्न है, दुनिया का सबसे ऊंचा थिएटर अगस्त 2021 में कहाँ शुरू किया गया है? तो लद्दाख में दोस्तों शुरू किया गया दुनिया का सबसे ऊंचा थिएटर। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसको भंग नहीं किया जा सकता है किंतु समाप्त किया जा सकता है? तो राज्य विधान परिषद को दोस्तों भंग नहीं किया जा सकता है किंतु समाप्त किया जा सकता है। अगला प्रश्न है, न्यायालय निम्न में से किस रिट के द्वारा किसी व्यक्ति को वह पद धारण करने से रोक सकता है जिसके लिए वह अधिकारी, जिसके लिए वह अधिकारी नहीं है? ठीक है, तो अधिकार प्रच्छालेख के द्वारा न्यायालय रिट जारी करता है आर्टिकल 32 के तहत, जिसके तहत वह किसी भी व्यक्ति को पद धारण करने से रोक सकता है। खुले बाजार की क्रियाएं किस नीति से की विशेषताएं दोस्तों? तो मौद्रिक नीति की विशेषताएं खुले बाजार की क्रियाएं, इसे साख नीति भी कहते हैं। खाद राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा mission, national food security mission कब शुरू हुआ था? दो हज़ार सात आठ में, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, तेंदुलकर प्राविधि के अनुसार वर्ष दो हज़ार ग्यारह बारह के लिए भारत में गरीबी दर क्या थी? तो आई थिंक दोस्तों ऑप्शन नंबर डी होना चाहिए, इक्कीस दशमलव नौ दो प्रतिशत। अगला प्रश्न है, निम्न में सर्वोच्च श्रेणी का कोयला कौन सा है? तो एंथ्रासाइट कोयला सर्वोच्च श्रेणी का कोयला माना जाता है।
अगला प्रश्न है, कपास की फसल उत्पादन हेतु कौन सी मिट्टी सर्वाधिक उपयुक्त मानी जाती है? तो काली मिट्टी दोस्तों कपास के उत्पादन हेतु सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी मानी जाती है। कौन सी? काली मिट्टी। अगला प्रश्न है, जनगणना 2011 के अनुसार भारत की साक्षरता दर कितनी थी? तो 74.04% भारत की साक्षरता दर थी जनगणना 2011 के अकॉर्डिंगली। अगला प्रश्न है दोस्तों, मुख्य केंद्रीय क्षेप यानी कि एमसीटी ये किस किस को पृथक करता है? तो एमसीटी दोस्तों बृहत हिमालय को लघु हिमालय से पृथक करता है। क्या? एमसीटी मेन सेंट्रल थ्रस्ट है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन एक संवैधानिक संस्था है? तो इसका आंसर शायद दोस्तों ऑप्शन नंबर सी होना चाहिए, भारत का निर्वाचन आयोग हमारी एक संवैधानिक संस्था है। अगला प्रश्न है दोस्तों, सरकारिया आयोग का मुख्य कार्य क्या था? तो सरकारी आयोग का मुख्य कार्य था केंद्र और राज्य संबंधों का पुनर्निरीक्षण। तो ऑप्शन नंबर सी आपका सरकारी आयोग के संबंध में सही होना चाहिए। अगला प्रश्न है, यूएनडीपी की मानव विकास रिपोर्ट 2020 के अनुसार विश्व में भारत का मानव विकास सूचकांक क्या है? तो 131, क्या? 131, ठीक है। अगला प्रश्न है, फसल चक्र 2020-21 के लिए भारत में राष्ट्रीय स्तर पर खाद्यान्न उत्पादन का लक्ष्य क्या था? तो 301 मिलियन टन था दोस्तों, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे सही आंसर होना चाहिए। थोड़ा सा एक बार आप इसको क्रॉस चेक भी कर लीजिएगा, 301 या 310 में से एक होना चाहिए, लेकिन जहां तक है 301 आपका इसका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित दर्रों को पश्चिम से पूर्व की ओर व्यवस्थित कीजिए। जोजिला, सिपकिला, मुलिंगला, बोमडिला, तो जेलेपला, ठीक है। तो इसका आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी होना चाहिए आपका, ठीक है। I think I think option number B होना चाहिए, वन टू सबसे, क्योंकि पश्चिम से पूर्व करना है ना, तो जोजिला हो गया सबसे पश्चिम में, अगर हम कहें कहाँ पे पड़ता है, लद्दाख में, ठीक है, जम्मू कश्मीर वाले रीजन में। और जो आपका मुलिंगला दर्रा है ये आपका अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है, तो I think option number B आपका यहाँ पे सही आंसर होना चाहिए, ठीक है। अगला प्रश्न है, भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो अनाईमुड़ी दक्षिण भारत की क्या है, सबसे ऊंची चोटी है। छप्पनवां प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? नंदा देवी दोस्तों उत्तराखंड राज्य की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। अगला प्रश्न है सत्तावनवां, उत्तराखंड राज्य में निम्न में से किस जिले का भौगोलिक क्षेत्रफल सर्वाधिक है? तो उत्तरकाशी का क्षेत्रफल सर्वाधिक है, क्योंकि चमोली ऑप्शन में नहीं है। अगला प्रश्न है, अलकनंदा की कौन सी सहायक नदी कर्णप्रयाग में मिलती है? तो अलकनंदा तथा पिंडर का संगम होता है दोस्तों कहाँ पे? कर्णप्रयाग में। अगला उनसठवां प्रश्न है, हिमालयन फ्रंटियर थ्रस्ट यानी कि एच एफ टी यानी कि हिमालयन फ्रंटियर फॉल्ट भी बोलते हैं, यह किसके मध्य में स्थित है? तो गंगा के मैदानी क्षेत्र एवं शिवालिक हिमालय को पृथक करने का काम करता है, तो क्या? एच एफ एफ, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी शायद आपका यहाँ पे सही आंसर होना चाहिए। अगला प्रश्न है, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्न जिलों को जनसंख्या के आधार पर आरोही क्रम में लिखिए। आरोही यानी कि बढ़ते हुए क्रम में लिखिए दोस्तों। तो सबसे कम क्षेत्रफल कहाँ का है? रुद्र सॉरी सबसे कम जनसंख्या कहाँ की? रुद्रप्रयाग की है, फिर चंपावत की है, फिर बागेश्वर की है, फिर उत्तरकाशी की है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, 2001 से 11 के दशक में उत्तराखंड की जनसंख्या वृद्धि दर कितनी रही? वैसे दोस्तों जनसंख्या वृद्धि दर 18.80% रही थी, ठीक है, 2001 से 11 के दौरान, लेकिन यहाँ पे 18.80% ऑप्शन में नहीं है, तो इसके nearest option I think option number C होना चाहिए, उन्नीस दशमलव एक सात प्रतिशत, ठीक है। बाकी थोड़ा सा विवादीय प्रश्न हो जाएगा। अगला प्रश्न है बासठवां, उत्तराखंड में सर्वाधिक नगरीकृत जिला कौन सा है? तो देहरादून दोस्तों उत्तराखंड का सर्वाधिक नगरीकृत जिला है। अगला प्रश्न है, माता टीला बहुउद्देशीय परियोजना निम्न में से किस नदी पर स्थित है? तो माता टीला माता टीला बहुउद्देशीय परियोजना बेतवा नदी पर स्थित है। कौन सी दोस्तों? बेतवा नदी पर स्थित है। अगला प्रश्न है, किस नदी के मुहाने पर एलियाबेट द्वीप स्थित है? तो नर्मदा नदी के मुहाने पर दोस्तों एलियाबेट द्वीप स्थित है। कौन सी? नर्मदा नदी के मुहाने पर। अगला प्रश्न है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में प्रति हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या कितनी है? तो 943 है वैसे दोस्तों, लेकिन ऑप्शन के अकॉर्डिंगली 940 आप सही कर लीजिएगा, ठीक है, 940 हो जाएगा। अगला प्रश्न, इनमें से कौन सा जोड़ा सही नहीं है? पंजाब हिमालय सिंधु और सतलज नदियों के मध्य में स्थित है, ये तो बिल्कुल सही है। असम हिमालय तिस्ता और ब्रह्मपुत्र नदियों के मध्य में स्थित है, ये भी बिल्कुल सही है। तो ऑप्शन नंबर बी और सी में दोस्तों कंफ्यूजन है। क्यों? क्योंकि जो कुमाऊं हिमालय है इसके बारे में कहा जाता है कि इसका विस्तार सतलुज नदी से काली नदी के मध्य में स्थित है, और जो नेपाल हिमालय है इसका विस्तार काली नदी से तिस्ता नदी के मध्य में स्थित है, काली नदी से तिस्ता नदी के मध्य में स्थित है। तो यहाँ पे यमुना और रावी ये दोनों बी और सी दोनों ऑप्शन दोस्तों इसमें से सुमेलित नहीं लग रहे हैं। अब देखना होगा कि आयोग का आंसर क्या रहता है, ठीक है। कुमाऊं हिमालय या नेपाल हिमालय में से इसका एक, एक आंसर होगा, क्योंकि यमुना की जगह पे सतलुज होना चाहिए था, यहाँ पे रावी की जगह पे दोस्तों आपका काली होना चाहिए था, ठीक है। अगला प्रश्न बात करते हैं, निम्न में से कौन उत्तराखंड की एक लोक गाथा नहीं है? तो जागर, लालिसा, रमोला या हारुल। तो दोस्तों हारुल क्या है? एक लोक गाथा नहीं है। हारुल क्या होता है? नृत्य होता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, किस जनपद में हिल यात्रा लोकनाट्य का आयोजन किया जाता है? तो पिथौरागढ़ में दोस्तों हिल यात्रा नोट का आयोजन किया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस स्थानों पर, निम्न स्थानों में से कहां पर दुर्योधन और कर्ण की पूजा की जाती है? तो नेटवाड़ उत्तरकाशी में दुर्योधन और कर्ण की पूजा की जाती है। अगला प्रश्न दोस्तों, निम्न में से किस जाति की गणना हिमालय की प्रागैतिहासिक जातियों में नहीं की जाती है? गंधर्व, यक्ष, किन्नर या शक। तो आई थिंक दोस्तों इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी किन्नर होना चाहिए, ठीक है। एक बार आप लोग इसे क्रॉस चेक भी कर लीजिएगा, ठीक है। आई थिंक किन्नर होना चाहिए। अगला प्रश्न है, तालेश्वर ताम्रपत्रों में किस राजवंश और राजधानी का पता चलता है? तो तालेश्वर ताम्रपत्र दोस्तों पौरव वंश की राजधानी से और ब्रह्मपुर, पौरवों के ब्रह्मपुर राज्य से संबंधित है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बेहतर आपको सुमेलित करना है दोस्तों। फूलों भारतीय सैन्य अकादमी देहरादून में स्थित है, फूलों की घाटी चमोली में स्थित है, भेल जो है आपका हरिद्वार में स्थित है और पिंडारी ग्लेशियर दोस्तों आपका बागेश्वर में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही होना चाहिए, तीन एक दो चार। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी एक, कौन सी उपजाति स्थान के नाम पर आधारित नहीं है? दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर थोड़ा सा आप लोग देख लीजिएगा, जोशी, छिमवाल, कपोली या फिर सनवाल। तो पूछा गया कि ब्राह्मणों की कौन सी उपजाति स्थान के नाम पर आधारित नहीं है? तो I think option number A इसका आंसर हो सकता है, लेकिन मैं श्योर नहीं हूँ, ठीक है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी जनजाति उत्तराखंड से संबंधित नहीं है? तो बैगा दोस्तों उत्तराखंड से संबंधित जनजाति नहीं है, जौनसारी, थारू और बुक्सा उत्तराखंड से संबंधित जनजातियां हैं। अगला प्रश्न दोस्तों ये भी अच्छा प्रश्न है, उत्तराखंड के जनमानस पर सर्वाधिक व्यापक प्रभाव किस संप्रदाय का पड़ा है? वैष्णव संप्रदाय, शैव संप्रदाय, नाग संप्रदाय या फिर नाथ संप्रदाय। अब देखिए दोस्तों उत्तराखंड में शैव संप्रदाय का भी प्रभाव पड़ा है और वैष्णव संप्रदाय का भी प्रभाव पड़ा है, लेकिन आई थिंक इसमें आपका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। ऑप्शन वैष्णव संप्रदाय का शायद सर्वाधिक प्रभाव पड़ा हो, ठीक है, वैष्णव संप्रदाय का, ठीक है। लेकिन शैव संप्रदाय का भी पड़ा है, लेकिन शैव के साथ में यहाँ पे शाक्त दे दिया है, तो इस कारण हो सकता है कि ऑप्शन नंबर बी ना हो। तो ए या बी में से वैसे एक आंसर होना चाहिए, मैं जाऊंगा वैष्णव के साथ में, आप लोग एक बार क्रॉस चेक कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है छिहत्तरवां, कुमाऊं के राज्य के चंदवंश का अंतिम शासक कौन था? महेंद्र चंद, चंद्र राजवंश के अंतिम शासक थे। अगला प्रश्न है, गूढ़ भूमि का अर्थ क्या है कि मंदिर को प्रदत्त भूमि या मंदिर को जो भूमि दान में दी जाती है उसे गूढ़ भूमि कहते हैं। अगला प्रश्न है, हिमालयन डिस्ट्रिक्ट्स के लेखक कौन है? तो हिमालयन डिस्ट्रिक्ट गजेटियर के लेखक हैं एटकिंसन साहब।
अगला प्रश्न है, उत्तराखंड शासन की वीर चंद्र सिंह गढ़वाली योजना निम्न से किस क्षेत्र से संबंधित है? तो पर्यटन से संबंधित योजना है वीर चंद्र सिंह गढ़वाली योजना, ठीक है। तो पर्यटन और स्वरोजगार, वीर चंद्र सिंह गढ़वाली पर्यटन स्वरोजगार योजना। अगला प्रश्न है, आर्थिक सर्वेक्षण 2018-19 के अकॉर्डिंग निम्न में से किस जनपद की प्रति व्यक्ति आय 2016-17 में सर्वाधिक रही थी? तो आई थिंक दोस्तों इसका answer option number B Dehradun होना चाहिए, ठीक है, देहरादून होना चाहिए, लेकिन मैं श्योर नहीं हुआ, एक बार आप क्रॉस चेक कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा स्थान सुमेलित नहीं है? देखिए खिरसू पौड़ी गढ़वाल में सही है, औली चमोली में बिल्कुल सही है, शीतला के अल्मोड़ा में बिल्कुल सही है, कौसानी बागेश्वर पिथौरागढ़ में ना होके दोस्तों कहाँ है? बागेश्वर में स्थित है। अगला प्रश्न है, क्षेत्रफल के अकॉर्डिंगली उत्तराखंड का भारत में कौन सा स्थान है? तो उन्नीसवां स्थान हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य का लिंगानुपात 2011 की जनगणना के अनुसार कितना है? नौ सौ तिरसठ है, ठीक है, नौ सौ तिरसठ। अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए नामों में उस नेपाली राजा का नाम अंकित कीजिए जिसने बारहवीं सदी के अंत में खस देश, केदार भूमि और दानव भूतल प्रदेश पर राज्य किया था। तो इसका आंसर दोस्तों आपका अशोक चल होना चाहिए, क्या? अशोक चल। अगला प्रश्न है, अल्मोड़ा या आलमनगर के संस्थापक कौन थे? तो बालो कल्याण चंद दोस्तों अल्मोड़ा या आलमनगर के संस्थापक थे। कौन? बालो कल्याण चंद। वैसे भीष्मचंद थे, लेकिन भीष्मचंद ऑप्शन में नहीं था, तो बालो कल्याण चंद ही आपका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है, सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी में किस मुगल शहजादे ने श्रीनगर में शरण ली थी दोस्तों? तो सुलेमान सिको ने श्रीनगर में शरण ली थी प्रतिपति शाह के दरबार में। अगला प्रश्न है सतासीवां, निम्न में से किस स्थान पर प्राचीन अभिलेख शिलालेख मिले हैं? ठीक है, तो कालसी, अशोक का शिलालेख मिला था कालसी से, तो ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे सही होना चाहिए। वैसे हर स्थान पांडुकेश्वर, पलेठी और तालेश्वर से भी हमें प्राचीन काल के बारे में पता चलता है, लेकिन सही आंसर जो शिलालेख के बारे में पूछा गया तो कालसी होगा, ठीक है। तो ये दोस्तों आपके सतासी क्वेश्चन थे, बाकी दस क्वेश्चन और है वो मैं आपको करवा देता हूँ। अगला हमारा अट्ठासीवां प्रश्न है दोस्तों कि उत्तराखंड राज्य के अस्तित्व में आने के बाद प्रथम बार राष्ट्रपति शासन कब लगाया गया था? तो 27 मार्च 2016 को उत्तराखंड में प्रथम बार राष्ट्रपति शासन लगाया गया था। अगला प्रश्न है नवासीवां, निम्न में से ब्रिटिश कुमाऊं के किस कमिश्नर ने पुलिस व्यवस्था के स्थान पर सामान्य प्रशासन के लिए पटवारी व्यवस्था लागू की थी? तो पटवारी व्यवस्था लागू की थी किसने? ट्रेल ने। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड की विधानसभा में अनुसूचित जाति के प्रत्याशियों के लिए कितना स्थान आरक्षित रखा गया है? तो अनुसूचित जाति की सीटें कितनी आरक्षित? तेरह सीटें हैं, ठीक है, एससी की। अगला प्रश्न है, ब्रिटिश गढ़वाल का 1840 में मुख्यालय कहाँ था? तो पौड़ी में था, ठीक है, पौड़ी में, ठीक है, श्रीनगर से पौड़ी स्थानांतरित कर दिया गया था 1840 में। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में पंचायतों की वित्तीय स्थिति का पुनर्वार ये पुनर्विलोकन करने हेतु राज्य वित्त आयोग का गठन कौन करता है? तो राज्यपाल के द्वारा राज्य वित्त आयोग का गठन किया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि अटल न्यू इंडिया चैलेंज किस वर्ष प्रारंभ किया गया था? तो 2018-19 में दोस्तों अटल न्यू इंडिया चैलेंज को प्रारंभ किया गया था 2018-19 में। अगला प्रश्न है दोस्तों चौरानवेवां, उत्तराखंड सॉरी ग्रामीण एवं कृषि विकास समिति की स्थापना कहाँ की गई थी उत्तराखंड में? तो पौड़ी गढ़वाल में दोस्तों ग्रामीण एवं कृषि विकास समिति की स्थापना की गई थी, ऑप्शन नंबर डी। पिचानवेवां प्रश्न है, देहरादून में राजभवन की स्थापना किस वर्ष की गई थी? सॉरी नैनीताल में, सॉरी नैनीताल में राजभवन की स्थापना दोस्तों अठारह सौ सत्तानवे में की गई थी और उन्नीस सौ में बनके तैयार हुआ था। अगला प्रश्न है, K M V N L Kumaon Mandal Vikas Nigam limited एवं गढ़वाल मंडल विकास निगम लिमिटेड की स्थापना किस वर्ष की गई थी? इकतीस मार्च उन्नीस सौ छिहत्तर को दोस्तों के एम वी एन एल और जी एम वी एन एल की स्थापना हुई थी। अगला प्रश्न है, दो हज़ार की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड राज्य की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति का प्रतिशत कितना है? एससी परसेंटेज दोस्तों 18.76% है, अठारह दशमलव सात छह प्रतिशत। चिपको आंदोलन कहाँ से शुरू हुआ था? चमोली से दोस्तों चिपको आंदोलन शुरू हुआ था। निन्यानवेवां प्रश्न है, उत्तराखंड में सर्वाधिक व न्यूनतम जनसंख्या वाली जनपद कौन कौन से हैं? तो हरिद्वार दोस्तों उत्तराखंड का सर्वाधिक जनसंख्या वाला जनपद है और रुद्रप्रयाग उत्तराखंड का सबसे कम जनसंख्या वाला जनपद है। और आज का दोस्तों लास्ट क्वेश्चन है, भारत के प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना पंतनगर में कब हुई थी? 17 नवंबर 1960 को दोस्तों भारत के प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना पंतनगर में हुई थी। तो ये थे दोस्तों आपके 100 क्वेश्चन जो कि नॉन टेक वाले सेक्शन से पूछे गए थे। बाकी जो आपके 50 क्वेश्चन है वो टेक आपका उससे पूछे हुए थे, क्या बोलते हैं, मैथ्स और रीजनिंग वाले उसमें क्वेश्चन से आप लोग देख सकते हैं, आपको मैं स्क्रीन पे दिखा देता हूँ। तो आपको आज का क्वेश्चन दोस्तों पेपर कैसा लगा आप लोग जरूर बताइएगा। मेरे हिसाब से तो पेपर का लेवल अच्छा था, मॉडरेट टू ईजी पैटर्न का आपका इसका पेपर लेवल था। अगर आपके दोस्तों इसमें अगर हम बात करें 100 नंबर का ये पेपर था, अगर आप नॉर्मली भी लेके चलते हैं तो अगर आपका 95 प्लस जनरल में सेफ स्कोर जा रहा है तो आप लोग बिल्कुल सेफ जोन में है। आई थिंक आपका प्री निकल जाना चाहिए, ठीक है, क्योंकि डेढ़ सौ क्वेश्चन थे, थोड़ा सा टाइम का भी बॉन्डिंग होता है, मैथ्स और रीजनिंग में थोड़ा सा टाइम लगता है। और उसके अकॉर्डिंगली मैं अगर बात करूँ तो 95 प्लस अगर आपका जनरल में स्कोर है तो आप बिल्कुल श्योर हैं और 90 प्लस वाले भी उम्मीद रख सकते हैं, ठीक है। बाकी कुछ क्वेश्चन यहाँ पे सामान्य बुद्धि परीक्षण के भी दिए हुए हैं, तो आप लोग ये देख लीजिएगा। यहाँ पे कुछ आंसर्स भी टिक किए हुए हैं, ये क्वेश्चन या तो मैं आपको बाद में सॉल्व करा दूंगा, अगर आपको चाहिए होंगे तो आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, मैं इनको भी मैथ्स को थोड़ा सा सॉल्व करने में टाइम लगता है तो इनको भी मैं आपको सॉल्व करके बता दूंगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों, अगर आपको कोई भी प्रश्न गलत लगता है तो आप जरूर बता दीजिएगा। बाकी आज का पेपर आपको कैसा लगा ये भी जरूर बताइएगा। देखिए यार उत्तराखंड तो बहुत ईजी लेवल की थी, ठीक है। उत्तराखंड में 2 से 3 प्रश्न अच्छे लेवल के भी थे, 2 से 3 प्रश्न ही थे बस अच्छे लेवल के। चलिए 4 प्रश्न मान लीजिए, 3 से 4 प्रश्न उत्तराखंड में अच्छे लेवल के थे। बाकी उत्तराखंड के जो शायद 25 या 30 क्वेश्चन इसमें पूछे गए थे सभी सही प्रश्न थे और अच्छे लेवल के प्रश्न, मतलब सरल से प्रश्न थे, परीक्षा वाणी से मेनली वो क्वेश्चन उठाए गए थे, ठीक है। बाकी जीएस वाला सेक्शन भी दोस्तों आपका ठीक ठाक सा था और करंट अफेयर भी आपका ठीक ठाक सा ही था, लेकिन कुछ कुछ क्वेश्चन तो दोस्तों आप अच्छे लेवल के आते ही हैं, ठीक है। ऐसे ही मैथ्स और रीजनिंग की मैं बात करूँ तो वहाँ पे भी आपका ठीक ठाक सा स्कोर था, जिसकी मैथ्स या रीजनिंग अच्छी है तो वो 35 से 40 तक का स्कोर आराम से कर सकता था, ठीक है। तो इसी हिसाब से अगर आपका 95 प्लस स्कोर बन रहा है जनरल कैटेगरी में दोस्तों, तो आप लोग कह सकते हैं कि प्रीलिम्स के लिए आपका शायद प्रीलिम्स निकल जाएगा, ठीक है। अभी के हिसाब से अगर मैं आंसर की अभी तक नहीं आई हुई है, एक अपने अनुमान से बताऊं तो, और 90 प्लस वाले भी बिल्कुल सेफ जोन में है जनरल में, ठीक है। बाकी S C S T O B C E W S वालों के अपने नंबर थोड़ा सा कम करके आप कर सकते हैं, ठीक है। फीमेल्स में ये कह सकते हैं कि 75 प्लस एस सी एस टी या 80 प्लस जो हमारा जनरल वाली फीमेल्स हैं तो उनका स्कोर भी सेफ रह सकता है। बाकी बात करेंगे जैसे ही ऑफिशियल आंसर की आ जाएगी उसके बाद में कि कितनी इसकी कट ऑफ जा सकती है। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों, thank you, thanks for watching video, see you next time, धन्यवाद।